जब संक्टों के घेरे में हैं चारों तरब बंबंबंबंदूग की आवाजे सुनाई दे रही हैं मानवता के लिए भारत जैसे दोवेश आज दुनिया में अपने विचार का प्रभाव प्यादा करने का प्यास कर रहे हैं ऐसे समय सतना की धर्ती से एक ऐसी जोती निकलती है जो बंदूग की नाली से संगीत के सूर निकालती है युद्ध की मानसिक्ता वाले मानव समुदाय को सतना की धर्ती का यह बहुती सचक्त संदेश हैं मैं सभी साथियों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं सभी कलाकारों को शुब कामनाय देता हूं मुझे ख्षमा करना आप लोग तो भाशन सुनने आये होंगे लेकिन आपको मैंने संगीत संगीत वही रो लगा दिया मेरे ली भी अच्छा रहा इस दोड़ धूप में कुछ पल ऐसे पवित्र बाताबरण में बताने का अउसर मिला अभी कुछ दिनों पहले ही मिज़े चित्रकूट में एक संग समागम में जाने का स्वभाग मिला था आज यहां सतना में जनता जनारदन के दर्शन हो रहे हैं ये मेरे लिए दोहरे स्वभाग की बात है मेरे परिवार जनों ये संतों और देश की जनता का अशिरवाद है कि आज भारत का गवरो विश्व में नई बुलंदी पर पहुचा है आज पुरे विश्व में भारत का डंका बज रहा है ये आपके एक वोट ने ऐसा कमाल किया है कि देश के दुश्मनों के होसले पस्त है इस बार भी MP ये चुनाव में आपका हर वोट त्री शक्ती की ताकत से भरा हुआ है त्रीवीद शक्ती का सामर्त है आपके वोट में है आपका एक वोट यहां फिर से भाजपा की सरकार बनाने जा रहा है आपका वही वोट दिल्ली में मोदी को मजबूत करेगा और आपका वही वोट ब्रश्टाचारी कॉंग्रेस को MP की सरकार से सो कुछ दुर्ट ले जाएगा यानि एक वोट तीन कमाग साथ्यों मैंने अपने राजनिती जीवन में बहुत से चुनाव देखे हैं और बरसों तक तो मैं चुनाव लड़ाता रहा मैं कभी लड़ा नहीं लेकिन बाद में लड़ने की नौब बता गई लेकिन इस बार मतप्रदेश का चुनाव बड़ा ही दिल्चस्प है और मैं देख रहा हूँ इस बार मतप्रदेश का भईविश मेरी माताय बहने ताय करने वादी है मतदान में अभी इतने दिन बचे हैं लेकिन उससे पहले ही कॉंग्रेश का जूट का गुबारा पंक्चर हो गया फूट गया है कॉंग्रेश के जूट के गुबारे की हवा निकल गई है और आपने देखा है ना जब गुबारे की हवा तेजी से निकलती है तो वो कैसे लड़ खडाता है सोर मचाता हुआ इदर उदर जाता है वैसे ही हारते हुए कॉंग्रेश के नेता इदर उदर भागते हुए अब सिर्फ शोर ही शोर मचा रहे है कॉंग्रेश के पास MP के विकास का कोई रोड मैप नहीं और इसलिए कॉंग्रेश के ठके हारे चहरों में यहां के युवाओं को कोई भविश्य नहीं दिखता है इसलिए MP को भाजपापर भरोसा है MP को मोदी की गारंटी पर भरोसा है और यह भरोसा इसलिए है कि हर देश्वासी जानता है कि मोदी की गारंटी यानि हर गारंटी पूरी होने की गारंटी मेरे परिवार जनों आजकल मैं जहां भी जाता हूँ वहां अयोध्या में बन रहे प्रभुराम के भव्य मंदिर की चर्चा चलती है पूरे देश में खुशी की लहर है सवभाग्य से भरे इस पावन कालखन में मेरे मन में एक बात बार बार आती है मैं खर्च्वायम सोथता रहता हूँ और जो बड़ों से सुना हुआ है वो बात हर पल मेरे कान में गुंती रहती है मेरे मन को अंदोलित करती रहती है और मुझे तेज गती से दोड़ने की प्रेना देती है और बार बार मैं उसका स्मरन करता हूँ जहां कहा गया है राम काज किने बिनू मोही कहा विश्राओं अब रुकना नहीं है ठकना नहीं है और विश्राम का तो सवार पैदा ही नहीं होता यहां की भाजपा सरकार को दस साल तक केंद्र की कॉंग्रेस सरकार ने हर काम में रोड़े अटकाए काम करने नहीं दिया रुकावटे परदा की अभी 2014 में ही तो मद्रप्रदेश को डबल इंजीन की डबल ताकात मिली है MP को जिस अंधेरे कुए में कॉंग्रेस ने दकेल दिया था उस अंधेरे कुए से भाजपा MP को बहार निकाल पाई है अब तेज विकास का समय आया है सबके विकास का समय आया है दलीत पीडीत शोशीत वन्चीत पिछडे आदिवासी गरीब नवजवान किसान हर किसी को अब उसका हक मिलेगा मेरे परिवार जनों गरीब की बहुत बड़ी चिंता होती है कि उसके पास अपना पक्का घर कब होगा होती एक नहीं होता है जिन्दगी में जिसके पास कोई अता पता नहीं है उसको एक पता चाहिए उसे अपना एक घर चाहिए वो अपने पक्के घर के लिए पाई पाई जोड़ने की कोशिश करता था पैसे बचाने की कोशिश करता था लेकिन कॉंग्रेस के राज में चारों तरफ ऐसा ब्रस्टा चार था कि गरीब के पक्के घर का सपना चकना चूर हो जाता था भाजपा सरकार ने देश के गरीब के इस सपने को पुरा करने के लिए दिन रात एक कर दिया है बीते दस वर्षों में चार करोड से अधीक गरीब परिवारों को हमने पक्का घर दिया है मैं जर आप से पूछना चाहता हूं मैंने क्या कहा कितने गरीब परिवारों को पक्के घर दिये हैं कितने कितने यह चार करोड बहुत बड़ा आंकड़ा होता है दुनिया के लोग जम मेरे से सुनते हैं न तो अच्रज हो जाता है चार करोड गर कई देशों की ते इतनी आबादी नहीं होती है जितने हमने गर बना दिये हैं और साथियों हम तो भक्ती में डुबे वह लोग है और इसलिए जब भव्य राम मंदिर बनाते हैं तो वो भी उसी भक्ती से और चार करोड गरीब के घर बनाते हैं वो भी उसी भक्ती से बनाते हैं हम लोग तंत्र का भव्य मंदिर नया संसद्ध भवन बनाते हैं तो हम तीस हजार पंचायतों के भवन भी उसी संवेदान की संसद्धा के साथ बनाते हैं और मुझे खुशी है कि भाजपा की डबल इंजिन सरकार होने के कारण एमपी उन राज्यों में से एक हैं जहां गरीबों के लिए लाखों घर बनाए गए यहां सतना में भी हजारों गरीब परिवारों को पक्का आवास मिला है एक लाख 32,000 देखिए हमारा गणेश जी कह रहा है और गणेश जी के मुझे जो निकलता था ना उसके बड़ा सामर्थ होता है और जिनको अभी अपना घर नहीं मिला है मैं आपको गारंटी देने आया हूँ जिनको अभी घर नहीं मिला है यह मोदी की गारंटी है उनका घर भी बनेगा उनको भी घर मिलेगा आप साब लोग निश्चिंद रहिएगा मोदी ने आपके पक्के घर के लिए पहले ही पैसे का इंतजाम करके रखा है जैसे ही तीन दिसम्बर को यहां बाजपा सरकार लोटेगी पीम आवास योजना का काम और तेज कर दिया जाएगा हर गरीब परिवार को पक्का घर मिलेगा यह मोदी की गारंटी है गर मतलब सिर्फ चार दिवारी नहीं जब मोदी घर देता है ना तो सारे सपनों को पूरा करने का आश्याना भी देता है सिर्फ चार दिवारे नहीं बल्कि उसमें बिजली भी है गैस कनेक्षन भी है टॉयलेट भी है नल भी और नल में जल भी है साथियों पक्के घर के साथ साथ मुप्त राशन का भी पक्का इंतजाम ये भी मोदी की गारंटी है कोई घर ऐसा नहीं होगा जहां कभी चूला भूजेगा कोरोना काल में मुप्त राशन देनी वाली योजना हमने शुरू की थी अब मोदी ने निश्चे किया है आपको मालूम है कितना बड़ा संकर था मौत मंडरा रहा था हर लोगों को लगता था कहीं गर में कोरोना गुज गया तो गए काम से बार निकलना मुझ्खिल था और तब मोदी ने ताय किया था मैं इस देश के किसी को भूखा नहीं रहने दूँगा गरीब क्या घर का चूला बुजने नहीं दूँगा कोई मेरे बेटे बेटी रात को भूके सोन जाएं ये रात भर मात तड़ती न रहे ये मोदी ने पक्का किया था और इसलिए मुप्तराशन देना शुरू किया था और ये मुप्तराशन की योजना ये डिसंबर महने में एक महने के बाद पूरी हो रही है तो लोगों ने मुझे सुझाव दिया कि मोदी जीस पर कुछ सोच रहा चाहिए डिसंबर में इसको पूरा नहीं होने जना चाहिए ये गरीबों के कल्यान का काम है आगे बढ़ाना चाहिए और मेरे लिए तो जनता जनारदन का अदर्श यही तो इश्वर का अदेश होता है और इसलिए मैंने संकल्प कर लिया है मैंने पक्का मंग बना लिया है कि डिसंबर के बाद भी गरीबों के ओ मुप्तराशन की योजना पांच साल के लिए चलाओंगा पांच साल के लिए उसको बढ़ा दिया जाएगा इससे सतना जिले के लगभाग दो लाग परिवारों की राशन की चिंता कम हो जाएगी आज ऐसे लाखों परिवार करोणों लोग मोदी को आशिरवाद दे रहे हैं लेकिन गरीब के लियान की इस फैसले का कारण मोदी नहीं बलकि आप ही लोग है आपने ही तो गरीब के बेटों को दिल्ली बेजा है अब गरीब का बेटा गरीब के लिए तो काम करेगा आपके लिए ही तो काम करेगा आप ही तो मेरा परिवार है मेरे देश वास्यों यह मोदी है जिसने चार करोड घर बनाएं यह मोदी है यह मोदी है जिसने चार करोड घर बनाएं लेकिन खुद के लिए गर नहीं बनाया है मेरे परिवार जनों गरीबों का गर हो मुप्त नाशन हो मुप्त इलाज हो आजीन पर भाजपा सरकार लाखों करोड रुपे खर्च कर रही है यानि देश का पैसा गरीबों के काम आ रहा है लेकिन जब कॉंगरेस की सरकार थी तब पैसा कहां जाता था तब देश का लाखों करोड रुपयां तूजी गोटाले में जाता था कोईला गोटाले में जाता था कॉमन वेल्ड गोटाले में जाता था हेलिकॉप्टर गोटाले में जाता था और मोदी ने ये सारे गोटाले बंद कर दिये कॉंग्रेस के करप संकाल में जो बिचवलियों की मोज थी उसको भी मोदी ने ताला लगा दिया भाजपा सरकार ने सरकार योजनाओं का पैसा गरीबों के बैंक खातों में सीधे ट्रांसपर करना चुरू किया आप कलपना कर सकते हैं दस साल में भाजपा सरकार ने 33 लाग करोर रुपे सीधे गरीबों के बैंक खातों में भेजे हैं और इसमें से एक उर्पिया भी इधर का उदर नहीं हो पाया साथ यो कॉंग्रेस किस तरह गरीमों का हग चिनती हैं उसका जीता जाता प्रमाने फर्जी लाभार्थी गोटाला जितनी मद्यप्रदेश की आबादी है जितनी 36 गड़ की आबादी है दोनों को मिला दे उतने ही फर्जी लाभार्थी कॉंग्रेस ने देश भर में कागजों में पैदा कर दिये दिसका जन्म नहीं हुआ वो लाभार्थी बन जाता था यानि करीब करीब 10 करोर फर्जी नाम ऐसे थे जिनका असल में जन्म भी नहीं हुआ था लेकिन कॉंग्रेस सरकार उनके नाम पर तीजोरी से पैसे निकालती थी और पैसे गायब हो जाते थे लोग कॉंग्रेस के चेले चपाटाओं के जेब में चले जाते थे उनके दलानों के हवाले कर दिया जाता था भाईयो बेहनो इसलिए जब गरीब के राशन के दुकान पर जाता था तो गरीब को पता चलता था कि उसका राशन तो कोई और ले गया जब किसी जरुरत मंदे के बच्चे को स्कॉलर्शिप काई होती थी तो वो हग भी कोई और छिल लेता था गैस सिलिनर की सबसीड़ी सरकार बेचती थी लेकिन वो सीधी कॉंग्रेस से चेले चपाटों की तीजोरी बे जमा हो जाती थी लूट का खेल ऐसे ही चल रहा था लेकिन कॉंग्रेस का दुर्भाग्या कॉंग्रेस का दुर्भाग्या आपने एक चोकिदार को बिठा दिया चौद्या में बोधी आ गया और मैंने कॉंग्रेस के फर्जी लाबार्दी गोटाले पर ब्रेक लगा दी यह जो दस करोर फर्जी लाबार्दी कॉंग्रेस ने कांगजों में पैदा कर रखे थे हमने उन्हें भी बाहर निकाल दिया आज इस बैज़े से गरीबों के पौने तीन लाग करोड रुपे याद करो पौने तीन लाग करोड रुपे कितने हैं पौने तीन लाग करोड कितने हैं जरा बोलिया आपके पैसे मैंने बचाएं कितने हैं पौने तीन लाग करोड जो सरकारी तीजोरी से चेले चपाटों के कॉंग्रेस के दलालों की तीजोरी में जाने थे उसको मोदी ने बचा करके आपके हवाले कर दिया है ये काम किया है जी अब आप सोचिए जब कॉंग्रेस को उसके चेले चपाटों को उसके दलालों को इतना बड़ा नुक्षान हो गया प्रेस्टाचार की काली कमाई को मोदी ने रोक दिया तो मोदी का क्या करेंगे क्या करेंगे गाली देंगे के नहीं देंगे गाली देंगे के नहीं देंगे यह जो गाली यह पढ़ रही है न उसका कारण वो ही है कि मोदी ने सारी दुकाने बंद करके रखी है और मोदी को कौन लाया कि कौन लाया मोदी को मोदी में हिम्मत कहां से आई एग यह देश की जनता है जो मोदी को लाई है और देश की जनता के असिरवाद हैं जिससे मुझे ताकप पाई है इसलिए कॉंग्रेस अपने सारी दुश्मनी मोदी के साथ ही देश की जनता से भी निकाल रही है वो सिर्म मुझे नहीं आपको भी परिशान करने में लगे हुए है मेरे परिवार जनों बंत पुदेश के मेरे पैरे भाई और भेनों आपको बरियेक सीखियात जरूर रखनी है कभी मत बुलिए कॉंग्रेस आई तबाही लाई जहां जहां कॉंग्रेस आई वहां वहां तब की मदद ये बंद कर देंगे कॉंग्रेस आई तो मुफ्त राशन मिलना बंद हो जाएगा कॉंग्रेस आई तो मुफ्त इलाज मिलना बंद हो जाएगा कॉंग्रेस आई तो किसान सम्मान निजी के पैसे मिलने बंद हो जाएंगे यहां जो सिवराज जी की सरकार ने लाजली बेहना लाजली लक्ष्मी जैसी योजनाय चलाई है यह उनको भी नहीं छोड़ेंगे इसलिए आपको अपना एक-एक वोट को कमल के फूल पर डाल कर कॉंग्रेस के घोटाले भाज़ों को रोकना है आप मेरी एक बार और आखिर रियाद रखिएगा यहां MP में कॉंग्रेस ने आपके सामने दो ऐसे नेता खड़े किये हैं जो कई वर्दसकों से मत्यप्धेश कॉंग्रेस को चलाते हैं अब आज क्या काम कर रहे हैं दोनों कपड़ा फाड़ नेता बन गए हैं एक दूसरे के कपड़े फाड़ रहे हैं और अपने समर्थ को कहता है तो उसके कपड़े फाड़ वह अपने चेलों को कहता है तुम उसके कपड़े फाड़ यही नेता MP को दसों तक अबाव में रखने वाले MP को बंचित रखने के लिए जिम्मेदार है यह आपके बहतर भ कभी नहीं दे सकते इनका तो अभी बस एक ही एजंडा है तीस तीन दिसंबर को भाजबा से हारने के बाद मर्द्रप्रदेश कॉंग्रेश पर किसका बेटा कभ्या करेगा कि उनकी लड़ाई यह है अपने बेटों को सैट करने में वो पूरे मद्रप्रदेश को अपसेट करने में लगे हुए हैं जिनको सिर्व अपने बेटों के ही चिंता है वो एमपी के गरीब बंचीत मद्दमबर के बेटे बेटियों के चिंता ही नहीं कर सकते मेरे परिवार ज केंद्र की भाजबा सरकार रामाएंट सरकीट के बहुत बड़े प्रोजेक्ट पर काम कर रही है चित्रकुर सहीच MP के अनेक सान इस योजना का हिस्सा है ये खेत्रा सिमेंट कारखानों के लिए जाना जाता है आने वाले समय में यहां दूसरे उद्योगों का भी विस्तार किया जाएगा उद्योगों के लिए अच्छी कनेक्टिविटी और परियाप्त बिजली की जरूरत है आज भाजबा डबल इंजिन सरकार की इस पर बहुत जोड़ दे रही है जबलपूर कट्डी सत्ना सिंग्रोली इन्वेस्टमेंट कोरिडोर और एलिवेटेट कोरिडोर के इस खेत्र में निवेस की नई संभावना इप्यता बनेगी लगुद्योग, कुटिरुद्योग, खेती से जुड़े उद्योग, इनके लिए आने वाला समय बहुत उद्वल होने वाला है यहाँ MP में छोटे, मजले और लगुद्योगों के लिए भाजबा सरकार ने सैक्रो करोड रुपे की मदद दी बाजबा सरकार ने MP में लगबग, 2500 हुद्योगी खेत्रा और पता से अधिक MSM क्लस्टर भी शुक्रुति की है तीन दिसंबर को बाजबा की जीत के बाद इन सभी पर काम और तेज हो जाएगा और यह मोदी की गारणटी है, मेरे परिवार जोनो इन चुनाव में मेरे जो पहली बार वोट डेनले वाले नवजवान है, जो पहली बार वोट डेनले वाले बेटे बेटी हैं, जो फर्स्ट टाइम वोटर हैं, मेरे युवा साथी हैं, मैं कहता हूँ इस बार नित्रत्व आप कीजिए, पूरे चुनाव को लीड आप कीजिए, पूरे देश के आसिरवाद आपके साथ है, भाजपा अब MP को समरुद्धि के सिखर की तरब ले जाना चाहती है, यह सिर्फ अपना विदायक चुनने का चुनाव नहीं है, यह आपका भविश्य चुनने का चुनाव है अपना और अपने बच्चों का भविश्य मनाने के लिए, आपको कमल का फूल चुनना है मैं आज अपने भाज़पा के कार्यकरता हों से भी एक बात कहूंगा जो भाज़पा कार्यकरता इसरेली में है जो भाज़पा कार्यकरता मद्द्देश के कौने कौने में अपना खुन पसिना एक कर रहे है मेरे लिए सारे कार्यकरता चाहे मैं उनको मिल पाओ या न बिल पाओ अख़बार मैं उनकी तश्विर छपे या न छपे टीवी पे कभी वो नजर आये न आये ऐसे लाखों कायर करता चार-चार पीडी से जुटे हुए परिवार ये मेरे लिए बंदनी ये लोग है मेरा एक-एक कायर करता मेरे लिए स्रद्धा का केंद्र है जब उनको मैं परिश्रम करते हुए देखता हूँ जी जान से जुटे हुए लेखता हूँ और सिर्फ एक इरादा होता है भारत माता की जै उसे अधिक जिसे कुछ नहीं चाहिए ऐसे लाखों कायर करता हूँ तो निर्मान करने का काम भाज़पाने के आए ये भाज़पा कायर करता हूँ का परिश्रम है जिसने भाज़पा को आज यहाँ इतनी मजबूस स्थित्य में पहुँचाया है ये भाज़पा कायर करता हूँ की मेहनत है क्या MPK Congress के हालत खराब है हर बूत पर कमल खिले इस संकल्प के साथ हमें एक जुट होकर आगे बढ़ना है आप गरगर जाएंगे इतनी बड़ी सभा के बाद ये तो नहीं करोगे ने बहुत हो गया ऐसा नहीं करोगे न हर बूत में जाओगे कमल खिलाओगे Congress को साप कर दोगे BJP को सांदर जिताओगे पक्का गारंटी देखे इस चुनाव में आप ही की गारंटी है भाजपो को जिताने की गारंटी अच्चा मेरा एक काम करोगे ये चुनाव वाला काम नहीं है मेरा व्यक्तिकत काम है करोगे ऐसा प्यार क्या आपका ये मेरा नीजी काम है करोगे सब करोगे पक्का करोगे देखे आप गरगर जाईए गाउं गाउं गरगर जाईए और जाकर के बताना कि मोदी जी सतना आये थे आप सब को उन्होंने प्रणाम भिजा है राम राम कहा है मेरा राम राम पहुचा दोगे मेरा प्रणाम पहुचा दोगे आप उनको जब मेरा प्रणाम पहुचा होगे न तो मन से मुझे आशिरवाद देंगे और जब हर परिवार से मुझे आशिरवाद मिलेगा तो मेरी उर्जान एक गुना बढ़ जाएगी और देश के लिए काम करने के लिए मुझे एक नई शक्ति मिलेगी मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्वाद